हाई वीवर्स वेलकम बैक टू मा यूट्यूब चैनल राजनशाइन एंड मैं हूँ सौम्या दोस्तो वैसे तो लहसुन खाने का जाएका बढ़ाने के लिए इस्तमाल किया जाता है मगर क्या आपको पता है रोज सुभा खाली पेट कच्चे लहसुन की दोसी तीन कलिया खाने से हम कई बिमारियों से बस सकते हैं लहसुन हमारे ओवर ओल हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशल होता है दोस्तो लहसुन में ओश्दिय गुण होते हैं लहसुन मिनरल, विटमिन्स, औड आंटि उक्सिडेंट से भड़बूर होता है लहसुन में ऐलिसिन नाम का एक कमपांड पाया जाता है यह एन्टि फंगल, एंटि बैक्टेरिय reuse, एंटि उक्सिडेंट के रूप में काम करता है एलिसिन कमपाउंड कच्चा लहसुन में ही पाया जाता है क्योंकि जब लहसुन को पका दिया जाता है तो इसमें से एलिसिन कमपाउंड नश्ट हो जाता है इसलिए कच्चा लहसुन खाना बहुत ही फायदे मंद होता है हमारे सेहत के लिए तो दोस्तों आज मैं आपको अपने वीडियो में रसुन खाने के फायदे बताऊंगी साथ ही इसे किन लोगों को नहीं खाना चाहिए और इसे खाने का सही तरीका क्या है ये भी बताऊंगी वीडियो को शुरू से अंग तक जरूर देखिएगा इसकी पमत कीजेगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड शेर जरूर कीजेगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजे मेरे चैनल को एंड कीजिए बैल बटन में और नोटिफिकेशन को आउन जरूर कर लीजेगा ताकि आपको मेरी हर न्यू वीडियो के अपडेट्स मिलतीर हैं तो चली दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं डाजेस्टिव सिस्टम को दुरूस्त करने के लिए लहसुन का सेवन करना बहुत ही फाइदमन्द होता है लहसुन में मिनरल्स एन विटमिन्स होते हैं जो कीडनी ब्लाडर एन लीवर हेल्थ को इंप्रूफ करता है रोज सुभा खाली पेट कच्चे लहसुन की दोसी तीन कल या चबा-चबा कर खाने से डाजेशन एन एपिटाइट स्टिमिलेट होता है गार्लिक कॉंस्टिपेशन यानि की कप्ष को ट्रीट करता है गार्लिक में फाइबर पाया जाता है इसलिए पाचिन कीडिया को स्ट्रॉंग करने के लिए लहसुन रामवान ओश्दी के तरह क स्ट्रॉंग करता है और मौसमी बीमारिया जैसे सर्दिखासी जुकाम, नीमोनिया, रेस्पिरेटरी ट्रेक्ट इंफेक्शन, कफ से प्रोटेक्ट करता है साथी अस्थमा और ब्रॉंकाइटिस को भी ट्रीट करता है रेग्यूलर गार्लिक खाने से शरीड में गड़मी प स्ट्रॉंग होता है यानि कि हमारी रोग परती रोधक छमता बरती है जिससे हम बार बार विमार भी नहीं होते हैं तो कच्छा लहसुन का सेवन करना बहुत ही जरूरी है कच्छा लहसुन का सेवन करने से पुरे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा से होता है साथी ब् लहसून में omega fatty acid होता है जो हमारे heart के लिए बहुत ही important होता है इससे हमारे heart को मजबूती मिलती है इसलिए प्रुभा खाली पेट कच्छा लहसून खाना बहुत ही important है detoxify our body, raw garlic खाने से body के सारे toxins impurity बाहर निकल जाता है लहसून में powerful antioxidants होते हैं जो blood purification करता है और हमारे शरीर को detoxify करता है prevent cancer garlic में antioxidant, antibiotic and anti-carcinogenic properties होती है लहसून free radicals की संख्या को तेजी से कम करता है दोस्तों ये free radicals सी cancer होने का main factor होता है लहसून कई तरह के cancer को बनने से रोकता है relief in joint pain खाली पेट लहसून खाने से joint pain यानि की जोरो का दर्द और गठिया की समस्या दूर होती है लहसून में anti-inflammatory properties होती है जो inflammation यानि की सूजन को ठीक करता है कच्चा लहसून के सेवन करने से नसों की जनजनाट में भी relief मिलता है दाद दर्द में राहत लहसून को पीस कर दर्द वाली जगा पर लगाने से दाद दर्द में राहत मिलता है लहसून में anti-bacterial and anti-inflammatory properties होती है जो दातों को infection से बचाता है control high blood pressure लहसून खाने से high BP में भी आराम मिलता है लहसून में मवजूद allicin compound blood sugar level and blood pressure को कम करता है साथ ही control भी करता है इसलिए जिन लोगों को high BP की problem है उन्हें लहसून खाना बहुत ही important है पुर्षो के लिए 5-1 जिन पुर्षो को erectile dysfunction की problem है उन्हें लहसून की 2-3 कल्याक सुभा चबा चबा कर खाने से ये problem दूर हो जाती है ट्रीट mental health लहसून में कई antioxidants होते हैं जो Alzheimer और dysmencia जैसी दिमागी बिमारियों को रोकने में health करता है लहसून depression को कम करता है क्योंकि लहसून में mind lifting properties होती है साथी लहसून tension को भी कम करता है दोस्तों कई कारणों से हमारे पेट में ऐसे acid बनते हैं जिससे हमें घबडाहट होने लगती है सुभा खाले पेट कच्छा लहसून दो से तीन कर लिया अगर हम चबाचबा कर खाते हैं तो ये acid बनना बंद हो जाता है और हमारा tension भी कम होता है तो ये थे फाइदे लहसून खाने के अब देखते हैं कि किन लोगों को लहसून नहीं खाना चाहिए प्रेगनेंट वूमन लहसून के तासिर गर्म होती है इसलिए गर्वती महलाओं को लहसून सेवन करना नहीं चाहिए क्योंकि इससे miscarriage की risk बढ़ जाती है अगर किसी वेक्ति की surgery हुई है या surgery होने वाली है उन लोगों को भी कच्चा लहसून का सेवन करना नहीं चाहिए क्योंकि इससे internal breeding का खत्रा बढ़ जाता है जिन लोगों को low blood pressure की शिकायत है उन्हें भी कच्चा लहसून का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि लहसून blood pressure को कम करता है और जिनको पहले से low blood pressure की शिकायत है उन्हें हार्म हो सकता है इसलिए उनको नहीं खाना चाहिए अब बात करते हैं कि लहसून का सेवन करना कैसे है कच्चे लहसून की 2-3 कल्यों को आप गुनगुने पानी के साथ सेवन कर सकते हैं कुछ लोगों को कच्चे लहसून का जो गंद होता है वो बरदाश्ट नहीं होता है लहसून को थोड़ा भून ले और उसके बाद उसे पानी के साथ सेवन कर सकते हैं या फिर लहसुन का चटनी बना के भी आप सेवन कर सकते हैं तो यह है फाइदे लहसुन खाने के आशा करते हूं कि आप लहसुन खाने के सारे बेनिफिट समझ चुके हैं और आप भी अपने डेली रूटिन में लहसुन खाना शामिल करेंगे इस इस दे आप लूटिन खाने के साथ टाटा